तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और मजेदार पॉडकास्ट में। आज का पॉडकास्ट होने वाला है बहुत ही अलग, बहुत ही बेहतरीन, क्योंकि आज हमारे साथ है डॉक्टर Palak Sukhwani जी। मैं इनके बारे में थोड़ा बता दूं दोस्तों, हमने Indian occult science, astrology, Vedic science के बारे में बहुत सारे पॉडकास्ट करे हैं, आपको बहुत सारी नॉलेज दी है। बट इंडिया के बाहर वेस्टर्न ऑकल्ट कैसा होता है, वहाँ कैसी प्रैक्टिसेस होती हैं, और आपने हमारे पॉडकास्ट में कुछ ऐसे इटालियन स्विच वर्ड्स सुने हैं जैसे कॉन्वलेक्सा, प्रोसोपियारे, तो हमने वो वर्ड्स तो सुन लिए बट उसके पीछे की साइंस नहीं जानी, वो कैसे काम करते हैं, उन्हें आप कैसे सही तरीके से बोल सकते हैं और किन लोगों के साथ वो काम करते हैं। तो उसके लिए मैम को हमने इनवाइट करा है, इनकी एक्सपर्टीज़ है इसमें, और 2018 से ये अपने सोशल मीडिया से ये सारे टर्म्स लोगों को सजेस्ट करते आए हैं। तो इनके पास बहुत ज़्यादा डीप नॉलेज है ऐसे स्विच वर्ड्स की, और एक्चुअली वो इटालियन है भी नहीं है, ऐसा हमें मैम ने बताया। तो आज उनके बारे में भी जानेंगे और थोड़ी सी बातें करेंगे डीमंस के बारे में, डायमोन्स के बारे में, ये कैसे काम करते हैं। तो आज बहुत तगड़ा मज़ा आने वाला है, तो इस पॉडकास्ट को एंड तक देखना। तो सबसे पहले welcome ma'am, thank you so much आप हमारे लिए टाइम निकाल कर यहाँ पर आए।
Thank you.
एंड uh, शुरू करते हैं मैम स्विच वर्ड से। आजकल बहुत ट्रेंड में है हमारे पॉडकास्ट से कॉन्वलेक्सा नाम का एक टर्म बहुत ज़्यादा ट्रेंड में आया, हर कोई कॉन्वलेक्सा कॉन्वलेक्सा चैंट कर रहा है। तो ज़रा इसके पीछे की साइंस बताओ, ये कहाँ से ये टर्म्स आते हैं और कैसे ये काम करते हैं?
सो बेसिकली मैं अपनी जर्नी बताना चाहती हूँ कि ये जो जर्नी शुरू हुई थी वो 2018 में हुई थी। So there was this phase in my life जहाँ पे मेरी एक स्पाइन की मेजर सर्जरी हुई। अब वो जब स्पाइन की मेजर सर्जरी हुई तब मैं मेडिकल स्कूल में थी एंड उस दौरान वो इतना बड़ा गैप था उस दौरान। सो, जब मैं रिसर्च करने लगी कि मैं अपने आप को कैसे हील कर सकती हूँ, एंड then it happened कि मैं एक इंसान से मिली जो कि लीच नाम की एक जगह है, जो कि बेनेडिसेरिया नाम का एक देश, I would say एक रीजन है जो कि इटली में आता है। वहाँ सिसिलियन बोली जाती है, इटली इटालियन जो है वो मॉडिफाइड वर्जन में बोली जाती है, and the other languages they use, बहुत सारी लैंग्वेजेस वो यूज़ करते हैं। And I happen to meet him and वो ज़्यादा ऑनलाइन था उस टाइम पे। सो, बातों बातों में कहते हैं ना कि जब आप अपने आप को हील कर रहे होते हो तो you come across such people and you ask them कि मेरे साथ ये हो चुका है, like how can I heal myself, and that is how these concept of folk shires they came to me.
Folk शायर क्या होते हैं?
Folk shire basically अगर आप उस देश की बात करते हैं तो जिस तरीके से हमारे यहाँ पूजा पाठ होती है, वहाँ what they do is they do blessings ritual. Blessings यानी किसी को ब्लेस करने के रिचुअल्स ताकि वो हील हो जाए अपनी लाइफ में। एंड जो जब वो ब्लेसिंग रिचुअल्स कर रहे होते हैं तब एक स्पेसिफिक चैंट्स बोले जाते हैं।
और जो चैंट्स बोले जाते हैं उन्हें फोक शायर्स कहा गया है।
ये इटालियन स्विच वर्ड्स ही होते हैं जिन्हें फोक शायर्स कहा जाता है।
Basically no, they are not properly Italian, वो मॉडिफाइड फॉर्म ऑफ इटालियन है।
ऑल राइट,
एंड वो सिर्फ एक लीच, रिवेना, पोर्सियानो, वो जो लोअर जो इटली के जो रीजन है वहाँ के ही इटालियन वर्ड्स में बोले गए।
तो हम ये कह सकते हैं कि वो ओरिजिनेट वहाँ से हुए हैं जहाँ की आप बात कर रहे हो।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। तो अगर आप कभी भी उसके बारे में रिसर्च भी करेंगे तो वो प्रॉपर इटालियन आपको नहीं लगेंगे, like they are not, they don't have any meaning, but वो लोग अपने कल्चर के हिसाब से वहाँ ब्लेसिंग रिचुअल्स के तौर पे ये वर्ड्स यूज़ करते हैं ताकि जो उनकी कम्युनिटी है, जो उनके लोग हैं, उनको वो हील कर पाएँ।
ओके।
तो वहाँ पे पैसे के लिए ही यूज होता है कॉन्वेलेक्सा वर्ड?
नहीं, बहुत सारी चीज़ों के लिए यूज़ होता है। से फॉर एग्जांपल कोई इंसान है वो लंबे अरसे से बीमार है, सो वो क्या करते हैं, उस पोप को घर पे बुलाते हैं और वो उनके ऊपर ब्लेसिंग रिचुअल करता है। और जब वो ब्लेसिंग रिचुअल करता है तो व्हाट दे डू इज, एक कटोरा लेते हैं और उसके अंदर वो उनके एक होली लीव्स होते हैं, वो उस कटोरे के अंदर डाल के वो पानी लेके सामने वाले इंसान पे छिड़कते हैं। और जब वो छिड़क रहे होते हैं तो उसे कहा जाता है ब्लेसिंग, यानी किसी को ब्लेस करना कि आपकी नेगेटिव एनर्जीज निकल जाएं और उसे ब्लेस करते हैं ताकि वो पॉजिटिव एनर्जी से इन्फ्यूज़ हो जाए। और जब वो ब्लेस कर रहे होते हैं तब इन चैंट्स का उपयोग हुआ था उस टाइम पे।
अच्छा, सो ओवरऑल ब्लेसिंग्स के लिए इसको हम यूज करते हैं, not a particular Reason कि पैसों के लिए या हेल्थ के लिए, बट overall benefit.
exactly. नहीं, नहीं, There are different chants जो कि डिफरेंट पर्पसेस के लिए। जैसे एक बहुत अच्छा चैंट है, अगर आप कभी भी मनी इश्यूज से जा रहे हैं या कभी अबंडेंस नहीं है, बहुत लंबे समय से दरिद्रता बहुत है, आप कितना ही कोशिश करें तो रिजल्ट्स नहीं मिलती हैं, तो फुमेक्टम, फुमेक्टम, अब लिखने में अगर आप मैं बताऊंगी तो वो एफ ओ ओ हो जाएगा, बट उसे कहा जाता है फुमेक्टम।
फोमेक्टम।
और जो ट है वो त आपके जीभ से आता है। So what you do is simply आप 51 टाइम्स फुमेक्टम फुमेक्टम चैंट करो विद that intention कि आपकी जितनी भी मनी ब्लॉकेजेस हैं वो निकल जाए and you are bestowed with that abundance.
और इसको अगर आप प्रोनाउंस कर रहे हो तो इसी वे में करना है, भले ही कि फमेक्टम हो जाए, तो ऐसा ऐसा है कि वो लगेगा नहीं।
Yes, I think this is the major topic why बहुत लोगों को आजकल इटालियन स्विच वर्ड्स बड़े फेमस हो चुके हैं एंड काफ़ी लोगों के मिक्स रिव्यूज़ हैं।
हम्म।
कुछ लोगों के लिए वो काम नहीं कर रहे हैं एंड कुछ लोग कह रहे हैं कि अरे आया हुआ पैसा भी चला गया।
Correct, correct.
The reason why it is happening is because उसे एक स्पेसिफिक तरीके से चैंट किया जाता है। अब से फॉर एग्जांपल मैं गुजराती बात कर रही हूँ तो उसका एक लहजा होगा, हम हिंदी बात करते हैं उसका एक लहजा है। इसी तरीके से फोक शायर्स या जिसे हम इस्तीये कहते हैं, उनका एक तरीका होता है चैंट करने का। ऐसे बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कॉन्वालेक्सा। बेसिकली वो कॉन्वालेक्सा नहीं, वो कॉन्वलेक्सा है। जो ए है वो साइलेंट हो जाता है।
अब लोग खुश हो गए, चलो अब हम ये बोलेंगे, अब आएगा पैसा, अब बढ़िया चलेगी जिंदगी। कौन वर्ल्ड एक्सा।
I think I have more than ten thousand feedbacks about that because ये जो सेम ये जो स्विच वर्ड्स हैं मैं 2018 से लोगों को सिखा रही हूँ and even if you go to my website और अगर आप कोई भी मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाते हैं वो 2018 से वायरल है वहाँ पे।
Okay.
And there are so many people who have used it.
Coming back to your story, जब आप बता रहे थे जब आप बीमार थे तो उन्होंने उन टीचर ने आपको कुछ वर्ड्स बताए या उनसे आपने पूरा ज्ञान लिया इन टेन थाउजेंड से ज़्यादा वर्ड्स, मतलब सब सीखा उन्हीं टीचर से?
जी। मैं अभी भी ज्ञान ले रही हूँ। एग्जैक्टली, उनकी पूरी कम्युनिटी है वहाँ पे। अब से फॉर एग्जांपल किसी को तंत्र सीखना है तो वो किन के पास जाएंगे?
ओके।
वो तंत्राचार्यों के पास जाएंगे। किसी को पूजा पाठ सीखना है तो वो गायत्री संप्रदाय में जाएंगे। इसी तरीके से अगर आपको वहाँ के कस्टम्स एंड रिचुअल्स सीखने हैं तो you have to be in touch with them.
Hmm.
So अभी भी सीख रही हूँ, इसलिए मैं कभी भी अपने आप को वो गुरु नहीं कहती, मैं हमेशा कहती हूँ मैं लर्नर हूँ, मैं अभी भी सीख रही हूँ, मैं अंत तक सीखती रहूँगी।
Okay.
And there are so many chants, एक नहीं है, ऐसे दस हज़ार से भी ऊपर है।
अच्छा।
And I am still learning.
तो अगर आप कुछ हमारी ऑडियंस के लिए इन जनरल में जो डेली यूज़ में वो कर सकते हैं पैसे के लिए, हेल्थ के लिए
हेल्थ के लिए।
पढ़ाई के लिए।
और और भी पढ़ाई के लिए, पढ़ाई मार्क्स अच्छे आ जाए, उसके लिए कुछ आप बता सकते हो तो बढ़िया हो जाएगा,
I think आजकल बोर्ड एग्जाम्स बहुत नज़दीक है और काफ़ी बच्चे उसके लिए वेट कर रहे हैं। तो जो लोग, जो मदर्स या इवन बच्चे फॉर that regards, अगर वो अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं, अच्छा कंसंट्रेशन उनका हो जाए, बोर्ड एग्जाम्स नज़दीक है, सो उसके लिए एक बहुत अच्छा चांट है अथिनाओ।
अथिनाओ।
अथिनाओ, And it's not like एथिनाओ जिस तरीके से हम बोलते हैं, उसका एक लहजा है।
अथिनाओ।
ये ये एक्सेंट मारनी पड़ेगी देसी को, अथी ना ये करना, ऐसे ऐसे करना पड़ेगा। अथी ना सही में यार।
क्योंकि ये तो बहुत मुश्किल है।
मुश्किल तो नहीं है, बट अगर आप कोई भी चीज़ आप लूप में करते हैं, बार बार ही अगर आप सुन लो या आप इस लूप को बजा लो, यू आपकी मसल मेमोरी वो इतनी डेवलप हो जाती है कि आप ऐसे चैंट करने लग जाते हो। अब आप खुद के लिए बताइए, अगर आप महाराष्ट्र साइड में जाओ, आप उनके लहजे में थोड़े दिन रहते हो, आपका लहजा भी वैसा हो जाता है।
अडेप्ट कर लेते हैं थोड़ा।
सो, वो अडेप्टेशन विद द टाइम वो आ ही जाती है। एंड मैंने ये देखा है, एक बार ही कोई चीज़ काम करने लग जाती है, उनका फेथ जब डेवलप हो जाता है, वो ऑटोमेटिकली वो और चीज़ें मांगने लग जाते हैं।
फिर तो वो और एक्स्ट्रा है, वो एफर्ट करेंगे एक्सेंट मारने का।
या
फिर तो ऐसे एक्सेंट निकालेंगे, उनसे बढ़िया कर देंगे वहाँ के लोगों से।
<laughs>
कितनी बार चैंट करना है ये अगर?
बेसिकली उसे 51 टाइम्स किया जाता है और उसके पीछे का भी रीज़न है क्यों 51 टाइम्स। कोई भी चीज़ मैनिफेस्ट करने के लिए आपको हायर सोर्स में अपना इंटेंशन भेजना पड़ता है, जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी कहता है, स्विच वर्ड्स भी कहते हैं और हर मोडालिटी कहती है कि अगर आपको से फॉर एग्जांपल कोई कार चाहिए तो आप उसको हायर सोर्स तक भेजने के लिए आप अलग अलग टूल्स यूज़ करते हैं। अब क्या होता है, अगर आपको स्विच वर्ड्स के अंदर अल्ट्रासोनिक, अगर स्विच वर्ड्स बेसिकली काम कैसे करते हैं, वो आपके पीनल ग्लैंड को स्टिमुलेट करते हैं। अब जब वो पीनल ग्लैंड स्टिमुलेट होता है तो वहाँ से एक फ्लूइड निकलता है, और वो जो फ्लूइड है वो आपके ड्यूरा मैटर तक जाता है। अब वो एक पार्ट है ब्रेन का बेसिकली, और जब वो फ्लूइड ड्यूरा मैटर तक जाता है वहाँ का क्राउन चक्र जो है वो ओपन हो जाता है। तो जब क्राउन चक्र हो जाता है ओपन, तब जो भी इंटेंशन हम सोचते हैं वो सीधा हायर सोर्स तक जाता है। तो द रीज़न वाई ये फोकशायर्स काम कर रहे हैं because इनके अंदर वो अल्ट्रासोनिक वेव्स, जब वो चैंट किया जाता है तो वो अल्ट्रासोनिक वेव निकलती हैं जो सीधा क्राउन चक्रा से सीधा यूनिवर्स यानी हायर सोर्स तक जाती हैं।
तो आपने जो ये वर्ड बताया, इससे बंदा पास हो जाएगा, अच्छे मार्क्स से पास होगा, क्या होगा?
Again that depends on the intention. जब वो अथेनाओ चैंट कर रहा है, ही हैज़ टू और she has to put that intention कि मैं अच्छे मार्क्स सिक्योर करने के लिए कर रहा हूँ कि मैं केवल सिर्फ पास होने के लिए कर रहा हूँ। सो वो इंटेंशन, वो संकल्प बहुत इंपॉर्टेंट है।
Oh got it.
So whenever a person is chanting, उसे वो संकल्प रखना पड़ेगा एंड then वो 51 टाइम्स चैंट करते हैं। अब 51 टाइम्स जब आप चैंट करते हो तो लगभग 3 मिनट लगते हैं, और कोई भी संकल्प को हायर सोर्स तक जाने के लिए एटलीस्ट 2 मिनट लगते हैं। 2 मिनट्स चाहिए क्राउन चक्रों को ओपन होते हुए। ये पूरे प्रोसेस जो मैंने आपको बताया वो पूरे प्रोसेस में 2 मिनट लगते हैं।
हम्म।
ड्यूरा मैटर रिलीज हुआ, क्राउन ओपन हुआ, हायर सोर्स से आप कनेक्ट हुए, तो इस पूरे प्रोसेस को 2 मिनट्स लगते हैं। और आप जब ये सेम फोकशाय 51 टाइम्स चैंट करते हो तो करीबन साढ़े तीन, तीन मिनट हो जाते हैं। So when you do this, when you exceed 2 minutes, automatically जब आपका चैनल ओपन हो जाता है तो that is how you start manifesting.
Got it.
Okay, और बात करते हैं और टैलेंट स्विच वर्ड्स, जैसे तो पढ़ाई के लिए हो गया, तो हेल्थ के लिए कौन सा?
हम्म, हम्म। सो हेल्थ के लिए बहुत सारे हैं, बट अगर कोई इंसान को एकदम से पेन हो रहा है एंड वो अनबेरेबल है, वो इंसान कंट्रोल भी नहीं कर पा रहा है, so there is one beautiful, uh, folk शायर जो मैं आपको बताना चाहूँगी, लुत्स पेरिया।
लुत्सपेरिया, लुत्सपेरिया,
लुत्स पेरिया, या सो जब आपको बहुत ज़्यादा अति पेन हो रहा है, आपको simply you just have to close your eyes, जहाँ पेन हो रहा है आपको वहाँ फोकस करना है and you just have to start chanting लुत्स,
नेक में, घुटने में, कहीं भी हो रहा है, हर जगह वर्क करेगा।
कहीं पे भी, कहीं पे भी। एंड देयर्स वन मोर जो कि I think I have got so many feedbacks about this, it's Athena pain be gone. Athena pain be gone,
ये भी पेन के लिए?
ये भी पेन के लिए।
हाँ, मैं ये कह रहा था कि, अ, ये भी हमें 51, अ, टाइम्स बोलना है, और कितने टाइम में इसका सर दिख, दिख जाएगा एक बंदे को कि जैसे एकदम से मुझे अभी पेन हो रहा है तो क्या वो एक दो मिनट बाद ठीक हो जाएगा, मतलब कितना टाइम लगता है?
हाँ जी। It usually starts working right away.
अच्छा,
अच्छा जी, ये तो सही चीज़ है यार।
कहते हैं ना, वो एक वर्ड सुना है, मेलोडी खाओ खुद जान जाओ, वो वही सिस्टम है।
हाँ हाँ हाँ,
So whenever someone comes up to me, वो मुझे कहते हैं कि अरे ये काम करेगा, तो मैं उन्हें सिर्फ एक सिंपल सी कहती हूँ, अब देखो फेथ है, कहते हैं ना मानो तो भगवान है, नहीं मानो तो पत्थर। सेम इसमें है, करने में तो कोई बुराई है नहीं, आप एक बार करके तो देखो, जब उसके रिजल्ट्स आएंगे ऑटोमेटिकली वो फेथ डेवलप होता जाएगा।
And this is like one of the miracle chants I think मैंने 2019 में ही शेयर किया था, तब से लेके अभी तक।
और कुछ उसके लिए भी है रिलेशनशिप के लिए कि गर्लफ्रेंड नहीं है तो गर्लफ्रेंड आ जाए रिलेशनशिप रिलेशनशिप चल रहा है तो खराब चल रहा है तो अच्छा हो जाए ऐसा है कुछ?
बंदी बंदी।
मेरे पास कोई दही वाले उपाय नहीं।
यार आप तो हमारे पॉडकास्ट पे हमको ही आके हमारे
सही है यार आप तो हमें ही रोस्ट कर रहे हो।
सो बेसिकली अगर कोई आपके लाइफ में आ नहीं रहा है, कोई पार्टनर नहीं है, सो, उसके लिए दो वर्ड का एक फोक शायर है, सुपीरियो पेरियोलिसिस।
हम्म।
सुपीरियो पेरियोलिसिस। अब जिस तरीके से मैंने बोला है, अगर आप इटालियन एक्सेंट देखेंगे एग्जैक्टली सेम मिलेगी आपको।
ओके तो ऐसे ही बोलना पड़ेगा।
कोशिश करनी पड़ेगी ऐसे ही बोलने की। अगर आप कोई भी चीज़ सुनेंगे लूप पे तो हो जाएगा।
कह रहे कितनी देर में कैब पकड़ के बंदी।
कितनी देर में आ जाएगी बंदी?
<laughs> जैसे आपने फ़र्स्ट चैंट करा उसने कैब बुक करी।
मतलब ऐसा हो सकता है कि भाई इंस्टा पे मुझे खुद ही मैसेज आ जाए किसी को भी कोई करे कि भाई अपने आप ही आ रही है गर्लफ्रेंड ऐसा।
अगर मेलोडी खाओ खुद जान जाओ।
अच्छा।
तो ये बेसिकली गर्लफ्रेंड्स भी कर लड़कियाँ भी कर सकती हैं for male partner and likewise
मैं ये बोलूँगी पार्टनर्स के लिए। अब इंटेंशन आप पे है कि आप क्या चाहते हैं।
हाँ कोई ऐसा कैजुअल कैजुअल चाहता है तो वो उस इंटेंशन से बोलेगा तो कैजुअल के लिए पार्टनर मिल जाएगा।
मेलोडी खाओ खुद जान जाओ।
सही है सही है।
और ये उस वे में भी काम करता है कि जैसे रिलेशनशिप की ही बात हो रही है तो जैसे घर वालों के साथ रिलेशनशिप अच्छे नहीं चल रहे मॉम डैड पेरेंट्स के साथ उसमें भी काम करता है ये।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली बेसिकली आपके इमोशंस को कनेक्ट करने के लिए ये फोक शायर काम करता है।
अच्छा।
अच्छा मैम थोड़ी सी वेस्टर्न ऑकल्ट की बात करते हैं। जैसे इंडिया में अगर हम नॉर्मली अपनी कुंडली दिखाने जाते हैं तो एस्ट्रोलॉजर्स आपसे date of birth place of birth और टाइम ऑफ़ बर्थ तीन चीज़ें मांग के आपका चार्ट बनाते हैं।
हम्म हम्म।
वहाँ पे कैसा होता है?
वहाँ पे बेसिकली दो चीज़ें बहुत ज़्यादा लोग मानते हैं। ए चैनलिंग।
चैनलिंग क्या होती है?
चैनलिंग बेसिकली वो कोई हायर सोर्स को अपने थ्रू चैनल करते हैं, यानी उनके द्वारा आंसर्स लेते हैं।
ओके।
एंड दूसरा divination, they practice lot of divination. Tarot cards के बारे में आपने सुना होगा, रून्स के बारे में आपने सुना होगा।
उनके उसके बारे में नहीं सुना जो सेक
रून्स क्या होता है?
रून्स बेसिकली वो सिंबल्स होते हैं जिनका एक अपना मतलब होता है, एंड वो वो लेटर्स हैं जो कहा जाता है कि सबसे पहली कोई भाषा आई होगी उनके हिसाब से, वेस्टर्न अकल्ट के हिसाब से, जो सबसे पहली लैंग्वेज या अल्फ़ाबेट आया होगा तो वो रून्स थे।
ठीक है। अच्छा।
अच्छा।
एंड हर एक रून का, हर एक अल्फ़ाबेट का एक मतलब है।
तो आप वो प्रैक्टिस करते हो?
हाँ जी।
तो क्या होता है थोड़ा बताओगे उसके हिसाब से?
ओके सो बेसिकली कोई भी आपके पास आता है, कोई भी क्लाइंट आता है एंड वो मेरे पास आके ये कहते हैं कि uh, मेरे नेक्स्ट थ्री मंथ्स कैसे होने वाले हैं। सो, हम क्या करते हैं, हम स्पेसिफिकली अगर आपको रून्स बनाने हैं तो आपको सबसे पहले स्टोन्स कलेक्ट करने होते हैं, अलग अलग तरीके के स्टोन्स, क्रिस्टल्स कलेक्ट करने होते हैं। और जब आप उन स्टोन्स एंड क्रिस्टल्स को कनेक्ट कर लिए होते हो, उसके एक पर्टिकुलर नंबर होता है, उतने ही आप कलेक्ट करते हो, twenty four and twenty five.
And then once you collect them आप उसके ऊपर एक ब्लेसिंग रिचुअल करते हो। ब्लेसिंग रिचुअल यानी जो भी उन पत्थरों के अंदर नेगेटिव एनर्जी है उन्हें आप रिमूव करते हो और अपनी एनर्जी के साथ कनेक्ट करने के लिए आप उन्हें ब्लेस करते हो। फिर आप करते हो गोल्डन इंक लेके आप वो रून्स खुद अपने हाथों से ड्रॉ करते हो। आपने लेटर सुना होगा ए बी सी, उसी तरीके से रून्स भी वो लेटर्स हैं बट वो उनके हिसाब से नॉर्डिक लैंग्वेज में है।
ठीक है।
So you write those letters on those stones using that gold ink. और जब आपको किसी की रीडिंग करनी होती है तो आप क्या करते हो, उन स्टोन्स को शफल करते हो एंड जो भी स्टोन निकलता है और जो भी अल्फ़ाबेट निकलता है उसके मतलब के हिसाब से आप उनका प्रेडिक्शन देते हो।
अच्छा।
तो वो अल्फ़ाबेट उन स्टोन्स पे लिखे जाते हैं And आप एक ऐसे निकालते हो जैसे कार्ड पिक करा बेसिकली उस स्टोन पे और उस उस पे क्या लिखा था हमने उसके हिसाब से हम प्रिडिक्ट करेंगे कि आपका ये आया है।
Exactly. हाँ जी, एग्जैक्टली।
तो हर एक अल्फ़ाबेट एक पर्टिकुलर स्टोन पे ही लिखा जाएगा या वो रैंडम ऑर्डर में किसी भी स्टोन पे कोई भी अल्फ़ाबेट लिख सकते हैं?
बेसिकली आप अपनी एनर्जी के वे से चूज़ करते हो कि कौन से स्टोन पे आप कौन सा अल्फ़ाबेट, क्योंकि वेस्टर्न अकल्ट जो है वो स्ट्रांगली आपकी एनर्जी पे मानता है।
ओके।
वो तो ये भी कहता है कि जो टैरो कार्ड्स होते हैं, टैरो कार्ड्स के बारे में I think they are pretty much famous now.
हम्म।
वो ये कहता है वेस्टर्न अकल्ट कि हर अहम ब्रह्मास्मि का जो कॉन्सेप्ट है वो फॉलो करता है और उनके हिसाब से टैरो कार्ड्स आपके फ्यूचर प्रेडिक्शन के लिए हेल्प होते हैं। बट वो ये भी कहता है कि जो भी होने वाला है आपके सबकॉन्शियस माइंड को ऑलरेडी पता होती है, बट उसे आप डेसिफर नहीं कर पाते हो, यानी उसे आप क्लियरली बता नहीं पाते हो।
ओके।
वो डेसिफर करने के लिए उसका एक क्लियर मतलब के लिए आप टैरो कार्ड्स पिक किए जाते हैं।
अच्छा मैम, जैसे एस्ट्रोलॉजी में अगर फ्यूचर प्रेडिक्ट करते हैं अगर क्लाइंट्स का, तो फिर वो अगर कुछ गलत होता है तो वो रेमेडीज़ भी बताते हैं।
हम्म हाँ जी,
तो वेस्टर्न ऑकल्ट साइंस में क्या रेमेडीज़ किस टाइप की होती है? जैसे हमको पता है एस्ट्रोलॉजी में जो रेमेडीज़ दी, दी जाती है वो अलग होती है, जैसे कि आपको चावल खिला देने हैं या फिर आप आपका शनि भारी है तो आप ये कर दीजिए।
राइट।
तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ की रेमेडीज़ कैसी होती हैं?
यहाँ की रेमेडीज़ भी मोर और लेस सेम ही होती है, बट इतनी उनकी जो मोडालिटी है it's very different. Crystal suggest किए जाते हैं, काफ़ी छोटे छोटे क्विकी रिचुअल्स जो होते हैं वो सजेस्ट किए जाते हैं। um, कुछ गड़वाया जाता है, कुछ डिग करवाया जाता है।
कुछ क्या होता है वो?
जैसे से फॉर एग्जांपल एक बहुत अच्छा रेमेडी है, अगर कोई भी इंसान है वो नेगेटिव एनर्जी से बहुत ज़्यादा अफेक्टिव है तो हेना जो लीफ होता है, मेहंदी की जो मेहंदी जो होती है उसका लीफ लेते हैं, उस इंसान पे से एंटी क्लॉकवाइज ग्यारह बार रोटेट करवा के अपने घर के बाहर उनको भेजा जाता है और इस जो पत्ता है उसको कोई भी पेड़ के नीचे गाड़ा जाता है और कहा जाता है कि हेना जो हेना लीफ होते हैं, जो मेहंदी का जो पत्ता होता है उसके अंदर वैसे केमिकल प्रॉपर्टीज़ होती है कि वो सारी नेगेटिविटी को उस इंसान की ऑरा से एब्जॉर्ब कर लेता है। और उस पत्ते को जाके जब आप घर के बाहर ले जाते हो और कहीं किसी पेड़ के नीचे गड़वा देते हो, that means आप उन चीज़ों को ग्राउंड कर रहे हो, यानी you are sending it back to the source.
हम्म।
सो, ऐसी क्विक रेमेडीज़ होती हैं। उस पे से मुझे एक याद आ रहा है, अगर कोई इंसान है जिसे बहुत ज़्यादा पैसों की प्रॉब्लम है या वो बहुत लंबे समय से बहुत संघर्ष कर रहा है बट उसे रिजल्ट्स नहीं मिल पा रहे हैं, सो वो कहा जाता है एक रुपए का सिक्का लेते हैं या कोई पेनी जिसे हम टूनी लूनी कहते हैं उनके भाषा में, वो एक रुपए का सिक्का या एक डॉलर लेके घर के बाहर जाना पड़ता है।
हम्म।
And then what you do is कि आप उल्टे खड़े रहते हो और उल्टे खड़े रह के आप उस लूनी टूनी को पकड़ते हो, यानी वो आप डॉलर के कॉइन को पकड़ते हो और आप कहते हो जितनी भी मेरी बुरी बलाएं हैं, जितनी भी मेरे ब्लॉकेजेस हैं, उन्हें मैं पीछे छोड़ रहा हूँ, I am leaving it all behind, और अपने राइट शोल्डर से आप पीछे फेंक देते हो और अपने घर के अंदर आ जाते हो।
अच्छा।
तो that means कि आप अपनी ब्लॉकेजेस को पीछे छोड़ के अपने घर में एंटर हुए and from that day onwards आपकी फाइनेंशियल ग्रोथ चालू हो जाती है।
तो उस कॉइन में कुछ चैंट नहीं करना होता, कोई मंत्र या कुछ भी, बस स्ट्रेट अवे। अच्छा।
या स्ट्रेट अवे।
और अगर वो कॉइन किसी और के पैर में पड़ जाए या किसी को किसी के घर के आगे चला जाए तो उसका नुकसान तो नहीं हो जाएगा?
कोई उठा ले या तो उसे।
नहीं, ऐसा मेरे नॉलेज में ऐसा कभी नहीं हुआ है।
अच्छा।
सो, क्योंकि वो लोग ज़्यादा सुपरस्टिशंस में बिलीव नहीं करते हैं, उनके लिए लॉजिक बहुत सिंपल है, फंडा बहुत सिंपल है, वो प्योर साइंस में बिलीव करते हैं।
अच्छा। अच्छा मैम, अ, जैसे यहाँ पर बहुत सारी पूजाएं भी होती है, तंत्र भी होते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव बोथ वेज में।
हम्म।
किसी का पॉजिटिव करना है तो फिर अ, वैदिक मंत्रों से चैंटिंग होती है, किसी का ग- बुरा करना है तो उसकी भी अलग प्रैक्टिसेस होती है। वहाँ पे क्या होता है वेस्टर्न ऑकल्ट में, क्या क्या होता है?
वैसे देखा जाए तो एनर्जी एनर्जी है। अब जो इंसान अच्छे के लिए यूज़ करता है तो वो वाइट मैजिक बन जाता है, यानी पवित्र, और जो इंसान बुरे के लिए यूज़ होता है तो वो ब्लैक मैजिक बन जाता है।
हम्म।
एनर्जी तो सेम ही है, और ये कॉन्सेप्ट वो लोग वहाँ फॉलो करते हैं एंड उनकी ये ब्यूटी है।
अच्छा।
द रीज़न वाई ब्यूटी, क्योंकि वो एनर्जी को रॉ फॉर्म की तरह देखते हैं। तो हाँ, ऐसी प्रैक्टिसेस डेफिनेटली होती है जहाँ कुछ लोग ब्लैक मैजिक प्रैक्टिस करते हैं, डार्क आर्ट्स जिसे कहा जाता है, और कुछ लोग उसे किसी के भले के लिए यूज़ करते हैं जो कि वाइट मैजिक का, अ, कहा जाता है, जो मैं करती हूँ। सो वही एनर्जीज को अगर किसी के हित के लिए या किसी के बेनिफिट के लिए यूज़ किया जाए, सो वो मेरा काम है।
तो वहाँ पे होता है एक्चुअली जो आप कह रहे हो कि ब्लैक मैजिक या गलत तरीके से एनर्जी का यूज करना, तो वो वो कैसे प्रैक्टिस करते हैं वहाँ पे लोग?
यस।
जैसे यहाँ पे तो हड्डियाँ वगैरह होती हैं या वूडू डॉल वगैरह बनाते हैं, वहाँ पे भी सेम है?
हम्म। वहाँ की टेक्निक्स थोड़ी डिफरेंट है।
हम्म।
वहाँ वूडू डॉल्स जैसे कहते हैं, बेसिकली अगर बात निकली वूडू डॉल्स पे तो वो बेसिकली वो वेस्टर्न मैजिक में भी सेम चीज़ प्रैक्टिस करते हैं। वूडू डॉल एक इंसान के शरीर को रिप्रेजेंट करता है।
हम्म।
अगर किसी पे कुछ एनर्जी फेंकनी है या डायरेक्ट करनी है तो इंसान का होना ज़रूरी है, राइट?
करेक्ट।
ये हर धर्म मानता है या हर रिचुअल सेम ही है, चाहे आप एक हवन भी कर लो तो वहाँ यजमान का होना ज़रूरी है।
इन अ सिमिलर वे इसी तरीके से वहाँ के लोग भी इन्हीं चीज़ों को मानते हैं कि अगर कोई भी रिचुअल करना हो या कोई भी एनर्जी किसी पे कास्ट करनी हो तो उस इंसान का होना ज़रूरी है। पर व्हाट इफ़ वो इंसान खुद नहीं है तो वो उस इंसान का रेप्लिका बनाते हैं जिसे वो कहते हैं वूडू डॉल। अब वही वूडू डॉल वहाँ आप किसी के लिए हीलिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हो, यानी किसी को बीमार हो गया, कोई इंसान बड़े लंबे अरसे से परेशान है, उसको हील करने के लिए, या तो उसका बिगाड़ने के लिए भी यूज़ होता है।
अच्छा, हीलिंग के लिए भी यूज होती है।
हमारी ऑडियंस को ना ज़रा वो तंत्र वगैरह के बारे में जानना बहुत पसंद है। जैसे इंडिया में भी ब्लैक मैजिक कैसे हो जाता है, किस पे हो जाता है, ऐसे चीज़ें जानने में बहुत मज़ा आता है हमारी जनता को।
हम्म।
तो आप कुछ वहाँ की डार्क साइड बता सकते हो, मतलब कि नेगेटिव ऑकल्ट कैसे प्रैक्टिस होता है, अगर आपको नॉलेज है तो।
सो, पहला ये जो टर्म है नेगेटिव अकल्ट, वो टर्म ही गलत है।
अच्छा,
एंड वो इसलिए गलत है बिकॉज बहुत क्लोजली मैंने एक चीज़ वहाँ देखी, ये टर्म आपने सुना होगा Demonology,
ये तो आज आपसे सुना है पहली बार।
इसमें क्या होता है?
साइकोलॉजी सुना है, फिजियोलॉजी सुना है,
बकायदा नहीं, उसकी बकायदा एक
ये अलग ही।
Demonology.
पढ़ाई है, वहाँ लोग उस चीज़ को पढ़ते हैं और उसकी एक ऑफिशियल डिग्री भी है। जहाँ डिमंस का मतलब, पहली बात तो अगर हम स्क्रैच से शुरुआत करें तो दो टर्म्स है, डीमन और डायमोन।
अच्छा।
अब हमारे कल्चर में, हिंदू कल्चर में क्या है कि सबसे पहले देवता है, फिर त्रिदेवता है, फिर हमारे सृष्टि का रचना हुई। उनके हिसाब से सबसे पहले जो क्रिएटर है वो एनसॉफ यानी सूर्य देवता खुद। उन्होंने अपने किरणों से 72 अपने बच्चे बनाए थे और वो हर एक बच्चे को एक एक कार्य दिया गया था।
हम्म।
एंड वो कार्य इसलिए दिया गया था ताकि वो एक पृथ्वी को रच पाएँ और वहाँ की रेगुलेशंस को संभाल पाएँ। सो, कैसे Demonology एग्जिस्टेंस में आया कि जिस तरीके से हमारे देवी देवता हैं, फिर उन्होंने सारी रचना की पृथ्वी की, राइट। वेस्टर्न अकल्ट में जो रचनाकार हैं उसे कहा जाता है एनसॉफ यानी सूर्य देवता, टेक्निकल टर्म में या लेमन टर्म में अगर आप बात करें। उन्होंने अपनी हर एक किरण से 72 एंजल्स बनाई थी।
हम्म।
अब जब वो 72 एंजल्स बन गई, हर एक एंजल को एक कार्य दिया गया कि एक गवर्न करेगा, एक मैनेज करेगा, एक लोगों की प्रोटेक्शन करेगा, एक किसी को बचाएगा अगर वो कोई मुसीबत पे है। बट कुछ ऐसी पॉलिटिक्स हुई, कुछ ऐसे यू नो मतभेद हुए। सो एनसॉफ यानी जो देव थे, जो क्रिएटर थे, उन्होंने डिसाइड किया कि लेट्स नॉट जस्ट, वो करते ही नहीं है, उन्होंने डिसाइड किया कि वो पृथ्वी को डिस्ट्रॉय कर देंगे, जो उन्होंने खुद ने क्रिएट किया था वो डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो जो बच्चे उनके फेवर में खड़े रहे उन्हें आग के एंजल्स बनाया गया, और जो बच्चे उनके विरुद्ध चले गए यानी पृथ्वी डिस्ट्रॉय होने के विरुद्ध चले गए, उन्हें फॉलन कर दिया, दैट मीन्स उन्हें बेदखल कर दिया।
अच्छा।
एंड ऐसे मैं ये बड़े हिंदी वर्ड्स यूज़ कर रही हूँ, बट अगर मैं इंग्लिश या टेक्निकल वर्ड्स में जाती हूँ तो वो कहा जाता है कि they were just deprived from heaven.
तो उन्हें उन्हें ही हम कहते हैं डीमंस।
उन्हें धरती पे फेंक दिया एक तरीके से।
Exactly.
But जैसे अगर वो क्रिएटर हैं तो उन्होंने सीधा डिस्ट्रॉय क्यों नहीं कर दिया? वो तो क्रिएटर हैं, वो तो अपनी मर्जी चला सकते थे।
बेसिकली बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कोई माँ बाप अपने बच्चों को ये कर सकता है? आप खुद बताइए। सो द रीज़न उन्होंने वो नहीं किया because again वो उनके खुद के ही बच्चे थे। सो, उन्हें बेसिकली धरती पे भेजा गया। अब जब वो धरती पे आ गए तो उनका एक एक पंख निकाल दिया गया, वापस वो हेवन में ना जा पाए।
कि वो वापस ना जाए उड़ के।
एंड उन लोगों को, यानी उन वो जितने भी फॉलन आर्कएंजल्स थे, उनको लोग डीमंस के नाम पे जानते हैं आज। That means वो जो ईविल हैं।
जैसे यहाँ पे असुर हो गए।
कह सकते हैं, कह सकते हैं। सो, यहाँ पे भी दो बाइफर्केशंस है, डीमंस और डायमोन्स। एंड जब लोग इस वर्ड Demonology के बारे में सुनते हैं तो उनके दिमाग में पहले आ जाता है कि भूत पिशाच है, भैया हमें नहीं पढ़ना है, और ये सारी इविल स्पिरिट्स हैं, नेगेटिव एंटिटीज, और ये पिक्चरों में भी दिखाया गया है,
हम्म हम्म हम्म।
हम्म हम्म हम्म।
वलक, नन, कॉन्जरिंग, इन सारी चीज़ों में उस तरीके से पोर्ट्रे किया गया है। बट the word डायमोन, अगर आप उसके बारे में रिसर्च करते हैं तो पहला स्टेटमेंट जो आएगा उसका मतलब होता है वो जो मसीहा है, हायर सोर्स यानी भगवान और ह्यूमंस के बीच, और उनकी स्टडी को Demonology कहा गया है।
अच्छा।
हाउएवर एडिंग टू this, इसका मतलब ये नहीं है कि हम सिर्फ अच्छी चीज़ों के बारे में, अच्छे एनर्जीज के बारे में सीखते हैं उन स्टडीज़ में, उनकी लीनिएज जो कि डार्क साइड की ओर है उनके बारे में भी सिखाया जाता है। रीज़न ताकि हम उनसे प्रोटेक्टेड रह पाएँ।
Got it.
और इसकी पढ़ाई क्या चर्च में ही होती है, कोई और स्पेशल जगह है इसके लिए? जैसे कि कहते हैं कि सेटन के चर्च भी होते हैं स्पेसिफिकली, वहाँ पे होती है? कहाँ पे होती है एग्जैक्टली?
बेसिकली इनके बारे में मिस्ट्री कवन्स होते हैं। कवन्स का मतलब ये होता है जहाँ से फॉर एग्जांपल कोई सनातन धर्मी है तो वो जो धर्म को फॉलो करते हैं तो वो एक एक बेसिकली वो एक सोशल ग्रुप बन जाता है, राइट, जो एक ही लीनिएज को फॉलो करता है।
हम्म।
इसी तरीके से अब्रॉड में there are covens, that means ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल जो एक चीज़ों को, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन को फॉलो करते हैं। तो वहाँ ऐसे कितने सारे कवन्स हैं। बेसिकली आप यूके में देख लीजिए, आप यूएस में देख लीजिए, कनाडा हो गया, इवन अगर आप मिडिल यूरोपियन साइड में जाते हो तो बहुत सारे ऐसे कवन्स हैं जो इन सारी प्रैक्टिसेस को रिलीजियसली फॉलो करते हैं। आंसरिंग द क्वेश्चन, सिर्फ चर्च में ये सारी चीज़ें नहीं सिखाई जाती, बट उनके खुद के एक मिस्ट्री स्कूल्स हैं और वहाँ सिर्फ उन्हीं लोगों को लिया जाता है जिनकी कांस्टेंट परीक्षाएं होती है, जिनकी एनर्जी लेवल वहाँ तक मैच होती है।
ओके।
तो कोई भी लेमन को डायरेक्टली नहीं सिखाया जाता है, आपको उसके लिए कुछ प्रोसीजर्स फॉलो करने पड़ते हैं, कुछ एग्जाम्स यानी एग्जाम्स यानी कि जैसे वर्बल इंटरव्यूज़ होते हैं वो प्रैक्टिस या वो फॉलो करने पड़ते हैं, and that is how you get into those mystery schools.
और ये जो डीमंस और डिमोनिक की आप बात करो, इन सब का अगर मैं पूछूं कि जैसे Lucifer के बारे में कहा जाता है कि इन सब का हेड वो है कि वो इन सबको संभाल रहा है, तो ऐसा कुछ है, मतलब बताया जाता है उन लोगों को वहाँ पे?
Hmm. यस, हमारे पृथ्वी के अराउंड आठ लेयर्स हैं। टेक्निकली सातों के बारे में हमने सुना है अभी तक के सेवन लेयर्स हैं, और मैं ये स्पिरिचुअली बात कर रही हूँ। आठवां लेयर के बारे में कोई नहीं बात करता, क्योंकि ये कहा जाता है कि उस आठवें लेयर में, वो आठवें रेल्म में ये सारे डिमोनिक एंटिटीज रहते हैं। अब जिस तरीके से आपने सुना होगा कि हमारे सबसे पहले हमारे फादर्स आते हैं, फिर उसके ऊपर फोर फादर्स, उनके ऊपर और फोर फादर्स, उसी तरीके से जब ये एनसॉफ की ये जो स्टोरी मैंने आपको बताई कि किस तरीके से ये 72 एंजल्स एंड आर्क एंजल्स बने, उनकी एक लीनिएज हुई थी। तो सबसे पहले जिस आर्क एंजल को बनाया था वो फर्स्ट लेयर में आ गए। अब उनमें तीन थे, Lucifer, माइकल एंड गेब्रियल।
अच्छा।
उस जो टॉप मोस्ट लीनिएज में थे, यानी जो सुप्रीम, जिनको सबसे ज़्यादा पावर दी गई थी, वो तीन थे। And most of the viewers सबको पता है कि आर्कएंजल माइकल, आर्कएंजल गेब्रियल ये कितने पॉपुलर हैं एंड कितने लोग उनको पूछते हैं। But the very first lineage जो आई थी वो इन तीनों की आई थी। उसके नीचे और एक आठ लोगों की लेयर आई, फिर लेयर्स, तो इस तरीके से लीनिएज बनती गई। अब जो फर्स्ट लीनिएज हुई, सो उन्होंने बेसिकली सुप्रीम कमांडमेंट ले ली। कमांडमेंट यानी उन्होंने एक अलग से ग्रुप बनाया जब उनको पृथ्वी पे फेंका गया, तो उन आठों की जो यूनिटी थी उसको आठवां लेयर दे दिया गया।
अच्छा।
The reason why it's called eighth layer because वहाँ वो एट एंटिटीज हैं, वो एट हायर डिमेंशनल एनर्जीज हैं, एंड उसी का ही एक पार्ट है Lucifer.
ओके।
और सिर्फ Lucifer ही नहीं है, उसके पीछे Lucifer के भी चार रूप हैं। सेटन जिसे सुतान कहते हैं, हर एक रिलीजन में इनके बारे में वर्णन किया हुआ है। सुतान, बेलियल, बेलेज़ेबुब और लीवियाथन, यानी एक Lucifer के भी चार प्रकार है, चार रूप हैं, और हर एक की एनर्जी डिफरेंट डिफरेंट है। And if you watch that series जो नेटफ्लिक्स पे है Lucifer, I am sure बहुत लोगों ने देखी होगी, इन चारों का नाम उसमें दिया हुआ है। So the first eighth layer इन आठ डीमंस के बारे में दिया। और भी ऑफकोर्स लेयर्स हैं, पर मैं चार मेजर की बात कर रही हूँ, एंड वो डिमोनिक है।
अच्छा।
उसके नीचे जितनी भी एनर्जीज हैं वो कंपैरेटिवली वो इविल नहीं है, वो इनफैक्ट ह्यूमंस के फेवर में काम करती है।
अच्छा मैम, जैसे हमने यहाँ पे सुना है कि ऐसा होता है कि लोग एंटिटीज़ को सिद्ध कर लेते हैं अपने काम निकलवाने के लिए, तो ये जो ऑकल्ट साइंस ये जो हम बात कर रहे हैं कि एंटिटीज़ वहाँ पर भी होती हैं, आर्क एंजल्स होती हैं, तो उनको भी सिद्ध कर लेते हैं लोग और उनसे काम करवाने के लिए, ऐसा भी पॉसिबल है, ऐसा होता है?
हम्म। बेसिकली उन ये जो आप एंटिटीज़ की बात कर रहे हैं, मैं उन्हें हायर डिमेंशनल बीइंग्स कहूँगी इंग्लिश में, या अगर मैं उसे हिंदी में कहूँ तो वो एनर्जीज जिनकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स बहुत हाई है और आप एज अ ह्यूमन उन्हें कभी सिद्ध नहीं कर सकते, ऐसा वो लोग कहते हैं।
हम्म।
और वो जो स्टडी Demonology के बारे में मैं बता रही हूँ, वो स्टडी में बेसिकली क्या होता है कि आप कैसे उनके साथ काम कर सकते हो। आप उन्हें सिर्फ चैनल कर सकते हो प्रॉपर रिचुअल्स के साथ, आप उन्हें चैनल करके अपना काम निकलवा सकते हो, बट इन रिटर्न वो कुछ मांगते हैं।
ऐसा कहते हैं कि सोल एक मतलब अपनी सोल आप दे देते हो, उसके बदले जो आप करा काम कराना चाहो वो कर देते हैं, बीट फेमस होना या आपका कोई भी काम निकलवाना जो नहीं रुक रहा, ऐसा ऐसा है वहाँ पे concept?
I would rather say yes. और यही सारी जो उनकी पढ़ाई है Demonology के बारे में, आप क्या-क्या ऑफर कर सकते हो। सिर्फ सोल ही ऑफर नहीं की जाती, बहुत सारे उसके ऑल्टरनेटिव्स हैं। वो सिखाया जाता है कि आप सोल ऑफर के जगह पे आप और क्या चीज़ें उन्हें ऑफर कर सकते हो जिससे वो आपका काम कर लें।
क्या क्या कर सकते हैं ऑफर?
मेजरली सारा तमस होता है। तमस का मतलब वो तत्व या वो ऑब्जेक्ट या वो पदार्थ जिसमें हीट जनरेट होती है। अब हीट किस में जनरेट होती है? अल्कोहल आपके सबसे ब्लड में, उस सेकंड सेकंड हाईएस्ट किस में होता है? ब्लड में। फिर आता है मांस, यानी जो मीट होता है, एंड स्पेसिफिकली रेड मीट। तो वहाँ के लोग एज एन ऑफरिंग ये सारी चीज़ें ऑफर करते हैं जिसमें तमस ज़्यादा है, हीट ज़्यादा है।
तो मैम ऐसा कहा जाता है कि जो भी आदमी इन हायर बीइंग्स को एक तरीके से डिस्टर्ब कर रहा है अपने काम के लिए, उसको बहुत ज़्यादा खुद से भी मतलब उसका बहुत नुकसान होता है, उसको अपने ऊपर बहुत चीज़ें लेनी पड़ती है। जैसे यहाँ भी कहते हैं कि अगर आप किसी जैसे एक यहाँ पे बहुत फेमस टर्म है कर्ण पिशाचनी, अगर आप उन्हें सिद्ध कर रहे हो और आप उनसे अपना काम निकलवा रहे हो, किसी का भी बुरा कर रहे हो, तो फिर आपको नेक्स्ट जन्म में मतलब आप बहुत नीचे की ग्रेड की उसमें पैदा होते हो, मतलब आपको वो पे बैक करना पड़ेगा क्योंकि आप यूनिवर्स के साथ खिलवाड़ कर रहे हो एक तरीके से। तो क्या वहाँ पे भी ऐसा कुछ कहा गया है कि जो इनको यूज़ करके अपने काम निकलवा रहा है वो उसको पे बैक करना पड़ेगा, उसके साथ कुछ बुरा होगा?
वहाँ के लोग कर्मों में बिलीव नहीं करते, वो सिर्फ एनर्जी एक्सचेंज में बिलीव करते हैं। मैं आपको कुछ दे रही हूँ, आप रिटर्न में मुझे कुछ दे रहे हो, हमारा हिसाब यहीं ख़त्म।
अच्छा।
तो जब आपका हिसाब ख़त्म हो जाता है तो आप कर्मों में फंसते ही नहीं हो, राइट? सो वहाँ के लोग इन चीज़ों में बिलीव नहीं करते हैं एंड इसी रीज़न के वजह से वो एनर्जी एक्सचेंज में बिलीव करते हैं। एनर्जी एक्सचेंज यानी तू मेरे लिए ये काम कर ले, मैं तेरे को रिटर्न में ये दूंगा, ज़ीरो।
So they don't believe the karma theory there.
तो लोग वहाँ पे जैसे डिमोनिक एंटिटी की बात हो रही थी, तो सेटन को और जो भी आपने तीन चार नाम लिए उनको यूज़ करते हैं अपना काम कराने के लिए।
Hmm. कुछ लोग यस, बट मैंने ऐसे भी लोग बहुत क्लोजली देखे हैं जो किसी के भले के लिए इन एंटिटीज़ को यूज़ करते हैं।
अच्छा, ऐसा भी होता है, भला भी हो जाता है डिमोनिक एंटिटी से किसी का।
अगेन वही हम स्क्वायर वन पे आ गए, डीमन और डायमंड।
हाँ, हाँ, हाँ।
बट मैंने ऐसे लोगों को बहुत क्लोजली देखा है जो एग्जैक्टली डीमंस को यूज़ करके भी किसी की हीलिंग। एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल बताना चाहूँगी, मेरी एक फ्रेंड थी एंड वो कैंसर से जा रही थी। अब वो she was also a part of a coven, यानी वो उन लोगों के साथ उठती बैठती थी जो ये सारी प्रैक्टिसेस करते थे। तो जब उसने बताया कि मेरा लेवल थ्री कैंसर है और वो मेटास्टाइज हो रहा है, मेटास्टाइज यानी फैल रहा है पूरे बॉडी में और मेरे पास बहुत कम दिन है, तो उन्होंने बोला ठीक है तू आ जा। अब उस वो गई और वो उनका जो मीटअप्स होते हैं वो सिर्फ संडे को ही होते हैं और एक स्पेसिफिक टाइम जब जो सूर्य है वो एग्जैक्टली नाइन्टी डिग्री पे यानी बारह बजे एक बजे के बीच में होती है। सो उसको बुलाया और उसे बोला कि अगर आपको हील होना है तो आप क्या दे सकते हो रिटर्न में। तो कहती है कि आप क्या चाहते हो कि अब मुझे हील होना है, बस मुझे बचना है because मेरे छोटे बच्चे हैं, तो आप क्या दे सकते हो। तो वहाँ का जो हेड थे, जो बेसिकली वो पूरा रिचुअल, अ, लीड कर रहे थे, उन्होंने बोला ठीक है, हर संडे आके तुझे थोड़ा सा अल्कोहल चढ़ा के जाना है यहाँ पे, बट इन रिटर्न वो तुझे हील करेगा और ज़िंदगी भर जब तक तू जिंदा है तुझे ये रिचुअल को भूलना नहीं है।
अच्छा।
आज भी वो लड़की जिंदा है, उसके दो बच्चे हैं, बहुत सुंदर से बहुत प्यारे से बच्चे हैं, she is alive, उसका पूरा कैंसर ठीक हो गया है और आज भी वो संडेज को जाती है उस चर्च में, चर्च नहीं बोलूँगी, it's a wrong word, वो कवन में जाती है और वहाँ जाके वो अल्कोहल चढ़ाती है और वो अपना ग्रैटिट्यूड ऑफर करती है कि आपकी वजह से मैं ज़िंदा बची। सो not only मैंने ऐसा देखा है कि बिगड़ते हुए, मैंने ऐसे भी लोगों के साथ बहुत क्लोजली रही हूँ जो किसी के भले के लिए भी करते हैं। सो ये मेरा Personal एक्सपीरियंस रहा है।
अरे वाह। और बिगड़ने वाला कोई एक्सपीरियंस रहा है?
ऐसा कोई
सो, बिगड़ने वाले में, अ, अगर आप यूट्यूब पे जाते हो तो काफ़ी वीडियोस ऑलरेडी हैं, अ, काफ़ी बड़ी-बड़ी हस्तियाँ ऑलरेडी मेंशन की हुई हैं। बट क्यों बिगाड़ते हैं वो, या क्यों ये कंट्रोवर्सी आई है बिगड़ते हुए, क्यों वो इतने ज़्यादा फेमस है कि अरे आप डीमंस को वर्शिप करोगे तो बिगड़ जाएगा। एक टर्म होता है जिसे कहते हैं ऑफरिंग।
हम्म।
डीमंस काम ही इस पे करते हैं, तू मेरे लिए ये कर, मैं तेरे लिए ये कर दूंगा। उनका हिसाब किताब फंडा सिंपल है। बट जब आप उनके रिटर्न में जो प्रॉमिस किया हुआ होता है अगर आप नहीं करते हो, that is when वो उल्टा करना चालू करते हैं। They take everything back, वो सब वापस ले लेंगे जो दिया है।
अच्छा।
be it money, fame, health.
Absolutely. And इसके बारे में तो I think it's world famous.
अगर आप यूट्यूब पे जाएंगे एंड उसके रेपरकशंस देखेंगे जो कितने लोगों को उल्टा पड़ा है, वो एक ही कारण से उन्होंने वो ऑफरिंग उस टाइम पे एज प्रॉमिस्ड नहीं की थी।
हम्म। हम्म।
अच्छा मैम, ऐसा भी है कि अगर आप हाईएस्ट ऑफरिंग कर रहे हो, जैसा कि हमने अ, सुना है कि आप अगर सेटन से डील कर रहे हो तो आप अपनी सोल ट्रेड करो तो सबसे ज़्यादा वो फ़ायदेमंद होती है कि मतलब कभी कभी ऐसा भी हमने थ्योरी सुनी है कि फिर वो इंसान, हमारी पॉडकास्ट में एक बंदे आए थे जिन्होंने रिसर्च करी थी, तो उन्होंने बताया था कि अगर आप सेटन से डील कर रहे हो, आप अपनी सोल उन्हें बेचते हो, मतलब आपने उन्हें अपनी सोल दे दी और वो बंदा कभी आएगा ही नहीं, वो जो आएगा वो क्लोन होगा उसका, मतलब असली बंदा कभी वापस नहीं आएगा।
हम्म।
और बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ की भी हमने वीडियो देखी है जो कि आई बॉल्स उनकी श्रिंक हो जाती है, उनके फेस।
जो बाइडन के लिए कहते हैं कि अब जो बाइडन है कुछ कॉन्फ्रेंसेस दिखाई हैं कि वो वो नहीं है असली वाला, वो कोई और है।
कुछ सेलिब्रिटीज़ है जो गायब हो गए बहुत टाइम के लिए, पर जब वापस आए तो बहुत ज़्यादा फेम भी मिल रहा है और वो कहाँ थे कुछ पता भी नहीं है।
या
तो मतलब ऐसा कॉन्सेप्ट है सच में सोल ट्रेडिंग का कि अब वो इंसान नहीं है, अब कोई और इंसान है, ऐसा है?
अगर मैं इन चीज़ों में कहूँ, मैंने स्टडी की हुई है, मैं कर रही हूँ इसमें, मैं मेटाफिजिकल में पीएचडी लेना चाहती हूँ and I would rather say वो सोल जो वर्ड है ना वो गलत है।
ओके।
बेसिकली वो कवन कभी ये नहीं कहता एज पर स्टडी, ये जो मैं जितनी भी बातें कर रही हूँ वो एज पर स्टडी है जो मैंने की हुई है।
हम्म।
वो सोल नहीं होता है। कहा जाता है हर इंसान जब जन्म और मृत्यु जो एक वो साइकिल है तो वो अपने डीएनए कैरी फॉरवर्ड करता है, ठीक है। अब वो जब डीएनए कैरी फॉरवर्ड करता है तो सारे डीएनए मिलके एक सोल का एक फ्रेगमेंट बनाते हैं, और जितने जितने जन्म होते हैं, और ये जो मैं सारी बातें कर रही हूँ वो बेसिकली उनकी स्टडी के हिसाब से, it can relate and correlate to lot of things and it can even not vibe अगर कुछ रिलीजन्स के हिसाब से वो उनको ये थियोरी नहीं, बट मैं सिर्फ उनकी बात कर रही हूँ जो वहाँ की हुई है।
हाँ।
तो वो ये बिलीव करते हैं हर जन्म में जो हमारा सोल फ्रेगमेंट है, सोल जिसे हम चेतना कहते हैं, वो कैरी फॉरवर्ड होता जाता है। तो जब आप किसी डीमन के साथ कुछ पैक्ट बनाते हो, कुछ ऑफरिंग्स के बारे में डिसाइड करते हो कि तू मुझे फेम दे, इन रिटर्न मैं तुझे मेरी आत्मा दूंगा या मैं अपना सोल दूंगा, तो वो सोल इंसानी सोल की बात नहीं हो रही होती, वो उस डीएनए की बात हो रही होती है। तो जब वो ऑफरिंग डीएनए यानी हमारे बॉडी सेल्यूलर स्ट्रक्चर के अंदर जो डीएनए होता है और उनके अंदर इलेक्ट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होता है, वो इसलिए वो लोग ट्रेड कर रहे होते हैं ना।
अच्छा।
तो जब वापस वो सोल, वो डीएनए आ ही नहीं सकता वापस। ये साइंटिफिक स्टडी है कि अगर उन्होंने एक बार ही वो डीएनए निकाल दिया, उस एनर्जी को निकाल दिया, आप वापस उसे नहीं अपने बॉडी में डाल सकते। And the reason why they act different जब वो, वो वापस कॉन्शियसनेस में आ जाते हैं is because already वो डीएनए जा चुका है, तो अब वो वापस आ ही नहीं सकता। And this is why their body this it starts shape shifting.
तो इसके बाद क्या जो डीएनए वो ट्रांसफॉर्म हो जाता है?
तो उनकी बॉडी में जो एग्जिस्ट कर रहा है वो क्या है?
तो डीएनए एनर्जी है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, वो तो डीमन यूटिलाइज कर चुका है ना, तो वो वापस कैसे दे सकता है वो एनर्जी को?
तो फिर जो ह्यूमन है वो एग्जिस्ट कैसे कर रहा है, उसकी बॉडी में क्या है फिर?
नहीं जो जो उसके अंदर क्या एनर्जी है?
अब वो पास्ट लाइफ से भी तो अपने सोल फ्रेगमेंट्स कैरी कर रहा है ना, उसके अंदर एक नहीं है, उसके पास्ट लाइफ से मल्टीपल फ्रेगमेंट्स है सोल के।
अच्छा।
एक इसका अच्छा एग्जाम्पल देती हूँ। कभी ऐसा हुआ है कि आपको ऐसा लगता है कभी पिज्ज़ा अच्छा लगता है, कभी नहीं अच्छा लगता है, कभी ऐसा हुआ है?
मतलब वो तो फिर हम उस पे उस पे नाम डाल देते हैं कि इसने अच्छा नहीं बनाया।
पिज्जा तो हमेशा ही अच्छा लगता है।
वो तो टेस्ट अच्छा नहीं हुआ उसका।
हाँ।
अब वो ह्यूम अगर आप डिफरेंट वे से सोचे तो एक इंट्यूशन की बात करते हैं। कभी ऐसा होता है कि नहीं ये चीज़ अच्छी लग रही, कभी ऐसा लगता है नहीं नहीं हटा हटा, you know. तो देर आर डिफरेंट वॉइसेस जो आपके अंदर से आती हैं।
बहुत बार।
तो वो जो डिफरेंट वॉइसेस आती हैं वो मल्टीपल सोल फ्रेगमेंट्स की वजह से होता है, as per the western theory. तो एक बार ही जब वो डीएनए दे दिया उस डीमन ने तो यूटिलाइज कर दिया, बट बचे हुए तो है ना, उसके पास्ट लाइफ से वो कैरी फॉरवर्ड तो कर रहा है ना, इसलिए वो इस जन्म जैसा नहीं होता है। एक बार ही वो डीएनए चला गया, इसलिए उसकी बॉडी शेप शिफ्ट होने लग जाती है।
ऑल राइट ये शेप शिफ्टिंग क्या होता है?
शेप शिफ्ट इज़ बेसिकली जब आपके बॉडी में स्ट्रक्चरल चेंजेस आते जाते किसी एनर्जी की वजह से।
अच्छा।
एक अभी एक रील वायरल हुई थी जहाँ पे प्लेन में आई थिंक बहुत लोगों ने देखी होगी कि एक रेप्टाइल, एक नॉर्मल इंसान था, वो अचानक से रेप्टाइल शैक बन गया और फिर वो नॉर्मल हो गया।
हाँ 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 हाँ।
और उस उस पूरे इंसिडेंट्स को उस विमेन ने विटनेस किया and she got freaked out.
कि ये इंसान नहीं है और वो पूरा हल्ला कर रही है हाँ।
हाँ।
एग्जैक्टली जब पृथ्वी की रचना हुई थी, एज पर देयर थियरी बहुत सारी मैजिकल कम्युनिटीज अर्थ पे लैंड हुई थी। उनमें से एक थी रेप्टाइलियन शैक्स, जो कहा जाता है वो अपनी शेप शिफ्ट कर सकते हैं।
अच्छा।
So in a similar way जो मैंने आपको बताया था शेप शिफ्टिंग, जब आपके बॉडी में किसी आउटर एनर्जी की वजह से आपकी बॉडी का स्ट्रक्चर चेंज होता हो जाता है, उससे शेप शिफ्टिंग कहा।
एक बहुत फेमस रील थी, काफ़ी पुरानी है वो, बियॉन्से की है, वो परफॉर्म कर रही है स्टेज पे और उन- ऐसे हेड हिलाती है तो उनका एक डिमोनिक फेस आता है।
हाँ।
उनका जो एक्चुअल फेस है वो लेफ्ट में होता है, राइट लेफ्ट होता है, और एक फ्रंट इस वाले एंगल पे एक डिमोनिक फेस आता है।
हम्म
तो ये वही है, शेप शिफ्टिंग ही है ये।
can be, I am not sure but it can be.
बाप रे।
मतलब ओवरनाइट सक्सेस के लिए ये डील हो जाती है।
बट बट मैं ये जानना चाहता हूँ कि जैसे सपोज लेट सपोज मैंने अपनी सोल ट्रेड कर ली, अब मैं इस जन्म में ये काम कर रहा हूँ, ठीक है, अब मेरी ये स्किल सेट है, मेरी सोल की ये स्किल सेट है, या कोई सिंगर है, तो अगर वो डीएनए निकल गया, मतलब इस लाइफ का डीएनए निकल गया, पिछले जन्म में मैं सिंगर नहीं था, बट मैं इस जन्म में फिर और अच्छे गाने कैसे बना पाऊंगा कि मेरे को फेम मिलती जाएगी?
Hmm बेसिकली उसे ही अकल्ट कहा जाता है, जब इन बिकॉज ये एनर्जीज के पास वो पावर्स होती हैं जो आपको मन चाहे चीज़ों में चैनल कर सकते हो आप।
गॉट इट
मतलब तुम ना चाहते हुए भी अच्छा ही गाओगे, अच्छे गाने आएंगे, ऑडियंस को पसंद आएंगे, जो अगर तुमने वो कर लिया।
आपने वो या आपने एक सुना था, एक यूट्यूब वीडियो अगेन आई थी जहाँ पे वो सबसे पहले नॉर्मल गा के सुनाता है बंदा, फिर वो Lucifer का एन, एन यानी मंत्र, उन पर्टिकुलर डिमोनिक एंटिटीज को बुलाने के लिए भी मंत्रास होते हैं जिसे एंड्स कहा जाता है।
ओके।
वो गाता है बाकायदा, वो गा रहा है, एंड आफ्टर वो गा रहा है उसके बाद उसकी वॉइस चेंज हो जाती है।
ओ, ये तो आप लिंक भेजना, ये हम देखेंगे।
<laughs> ऐसे बहुत लिंक्स हैं। इनफैक्ट अगर आप यूट्यूब पे जाके इनके बारे में रिसर्च करोगे, ऐसी बहुत लिंक्स हैं।
और वहाँ पे ऐसा भी कुछ है कि जैसे कहते हैं कि भाई एंटिटी से मुझे कुछ करवाना है, तो जैसे किसी के अंदर आती है तो ये तो बहुत ज़्यादा पावरफुल एंटिटीज होती हैं, सेटन, Lucifer, तो हर कोई झेल सकता है क्या इतनी एनर्जी कि भाई किसी के सपोज मेरी बॉडी में है तो मेरे थ्रू कोई कुछ अ, मांगना चाह रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती होगी इसके लिए इंसान को, या सिद्ध होने की ज़रूरत वहाँ पे है ऐसा कुछ?
हम्म। पहली बात, वेस्टर्न अकल्ट में आप कभी भी किसी एंटिटी को, ऐसी एंटिटीज को आप अपने शरीर में ला ही नहीं सकते।
अच्छा।
जैसे हमने यहाँ पे देखा है लोगों को देवी आती है शरीर में, वो ऑल्टर्ड स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस में चले जाते हैं एंड then वो उस एनर्जी को अपने अंदर बुलाते हैं।
हम्म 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 हम्म।
वैसा वहाँ के लोगों के हिसाब से वो मानता ही नहीं है, वो सिर्फ एक ही चीज़ मानते हैं, कुछ रिचुअल्स, स्पेसिफिक रिचुअल्स, इन्वोकेशंस करके उन्हें बुलाया जाता है, उन्हें कमांड किया जाता है, फिर एक्सचेंज डील की जाती है कि ठीक है तुम मेरे लिए काम कर ले, रिटर्न में मैं ये दे दूंगा। एंड
बट वो वो अपनी बात कैसे रखते? जैसे सपोज अगर हमने उन्हें यहाँ पर बुलाया और हमें पहली बात तो पता कैसे चलता है कि वो आ गए, वो दिखते हैं फिजिकल फॉर्म में या कुछ चीज़ें हिलती है, जैसे उइजा बोर्ड होता है वो चीज़ें हिलती है, ऐसा कैसे पता चलता है कि वो आ गए?
उनके जो रिचुअल्स होते हैं उसमें बहुत तमस का यूज़ होता है। अब जब वो तमस में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, जैसे स्कल्स हो गए, ह्यूमन स्कल्स हो गए, वॉन्ड्स हो जाती हैं, क्रिस्टल्स के यूज़ किया जाता है। अब जब वो रिचुअल हो रहे होते हैं उस टाइम पे ऐसे काफ़ी लोगों का मानना है, ऐसे काफ़ी लोगों ने देखा हुआ है कि उन्हें फील होता है कि उनके लेफ्ट हैंड साइड पे, लेफ्ट शोल्डर के पीछे कोई खड़ा है और वो खुद अपने कॉन्शियसनेस में नहीं होते और वो जो बोल रहे होते हैं वो उसके इन्फ्लुएंस में आके बोल रहे होते हैं।
Got it.
So this is how they practice.
And अगर जैसे मान लो कि अल्कोहल ऑफरिंग करी कि हम आपको अल्कोहल चढ़ाएंगे, वो कहते हैं नहीं मुझे अल्कोहल नहीं, ऐसा होता है कि वो रीनेगोशिएट करते हैं कि अच्छा इतना बड़ा काम है अल्कोहल से नहीं होगा, इसके लिए ये चाहिए होगा, ऐसा होता है?
नहीं, वहाँ के लोग अपनी इंटेंशन के हिसाब से उस एनर्जी को पिक करते हैं। कोई बड़ा काम है, कोई मुश्किल सा काम है, तो वो उस तरीके की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स को पिक करते हैं और उस तरीके का तमस देते हैं रिटर्न में। अब कोई छोटा मोटा काम है तो वो नॉर्मल इन्वोकेशन करके भी हो जाता है, बट अगर कुछ बड़ा काम है तो उसके लिए स्पेशल प्रैक्टिसेस होती है, एक स्पेशल रूम डेडिकेट किया जाता है, उनके ऑल्टर क्लॉथ्स होते हैं, यानी स्पेसिफिक सिम्बल्स होते हैं, उन्हें रखा जाता है, तमस चढ़ाया जाता है, and that is how they deal with the demons.
मतलब कुछ लोग वहाँ पे ये प्रैक्टिस कर रहे हैं और जो आम जनता है वहाँ पे जाती है वो लोग अपना काम भी निकलवाते हैं उनके through and they are making money out of it, ऐसा हो रहा है।
Yes, मनी इज, मैंने to be very honest with you, मैंने जितने लोगों को देखा है उन्होंने आज तक एक पाई भी चार्ज नहीं की है।
अच्छा।
They do it because it's in their lineage, उनके ब्लड में है, उनके फोर फादर्स फादर्स ही सालों से प्रैक्टिस करते आ रहे हैं।
गॉट it जैसे यहाँ तो एस्ट्रोलॉजर्स चार्ज करते हैं, अगेन वही कर्मों का हिसाब है कि हाँ एनर्जी, तो वहाँ चार्ज नहीं करते, तो फिर उनका एनर्जी एक्सचेंज कैसे होता है?
नहीं
वो तो ज़्यादा मानते हैं इसमें।
नहीं, वो ये कहते तू मेरे लिए काम कर दे, मैं ये। So what they believe is unity. कवन का मतलब होता है यूनिटी। एक इंसान तकलीफ में है तो सारे लोग उसके लिए उसकी मदद करने में लग जाते हैं। तो उनको जो भी ज्ञान है, उनके पास जो जो नॉलेज है, जितना उनकी बॉडी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स झेल सकती है, वो सारी चीज़ें करते हैं एक इंसान को मदद करने में। So this is how they do the transaction.
तो ये kind of a secret society होती है क्या, या ये पब्लिसाइज करते हैं कि कोई भी आके ज्वाइन कर सकता है हमारे कवन को, कैसे होता है?
ऐसा कभी नहीं होता है, वो सीक्रेट सोसाइटीज़ होती हैं। और ऐसा नहीं कहूँगी कि वो एकदम सीक्रेट होते हैं, काले में घूमते हैं और वैम्पायर डायरीज की तरह, ऐसे नहीं होते हैं। उनके वारसे में वो चीज़ें चल रही होती हैं। वारसे में इन द सेंस कि अगर मुझे मेरे दादा प्रैक्टिस कर रहे हैं तो वो अपने ग्रैंड चिल्ड्रन को सिखाते हैं एंड इस तरीके से वो कैरी होता जाता है। सो, ऐसा कोई कवन होते होंगे, डेफिनेटली हैं और होते होंगे, I am not denying the fact, but जितनी ऑथेंटिकली मैंने उनको करीब से जाना है वो उनके लीनियज से चलता आ रहा है।
ओके।
वाह यार, बहुत।
थोड़ा ना आप अपने बारे में बता दो अब कि जैसे आप आपके क्लाइंट एक्सपीरियंस, आप कैसे लोगों को हेल्प करते हो, या आप किस कोई भी जैसे
हम्म।
आपको रीच आउट करता है तो आप कैसे,
कैसी समस्या आपके पास लोग लेके आते हैं यूजुअली, थोड़ा बताओ।
सो जब मेरे पास कोई आता है, सबसे पहले मैं अगर ये बोल दूँ कि मेरी इंटरेस्ट बचपन से ही वेस्टर्न अकल्ट के साइड बहुत ज़्यादा रहा है। तो जब मैं डेंटिस्ट्री करके निकली, मैं डॉक्टर बन गई, सो सडनली वन डे एक मेरी मम्मा पूछते कि बेटा अब तेरे लिए शादी का लड़का ढूंढ रहे हैं, नाउ यू डिसाइड तुम्हें क्या करना है। तो मेरे पापा मुझे साइड में ले जाके बोलते एक काम कर, तू बाहर चली जा, कि तू ये सारी चीज़ों में नहीं फंसेगी, तू बाहर चली जा। अब ऑलरेडी बचपन से वो था ही कि वहाँ के लोग कैसे मैजिक प्रैक्टिस करते हैं, वहाँ की एनर्जीज कैसी हैं। यहाँ तो मैंने सब कुछ देख लिया क्योंकि अपब्रिंगिंग ही वैसी फैमिली में हुई जहाँ लीनिएजेस पर्टिकुलर एक रिलीजन फॉलो करते थे। तो अब वो जिज्ञासा इतनी थी, वो इंटरेस्ट इतना था, सो आई स्टार्टेड रिसर्चिंग। फिर मैंने एक कंट्री पिक किया, वहाँ के लिए मैंने वीज़ा अप्लाई की। अब जब मैं वहाँ गई, इन चीज़ों को बहुत क्लोजली प्रैक्टिस किया and it's been ever since 2017 ये चीज़ों को मैं प्रैक्टिस करती आ रही हूँ। बट मुझे Demonology के बारे में पता है क्योंकि मैंने उन लोगों के साथ बहुत क्लोजली रह के देखा है, उनकी प्रैक्टिसेस को बहुत क्लोजली जाना है कि वो क्यों करती है।
आपको डर नहीं लगा?
ऑनेस्टली नहीं, ऑनेस्टली नहीं। And the way I heal people is कि लोग फर्स्ट अपनी प्रॉब्लम लेके जब आते हैं तो जितनी मोडालिटीज़ मैं प्रैक्टिस करती हूँ, मैं सबसे पहले देखती हूँ कि कौन सी एनर्जी सबसे ज़्यादा इसके फेवर में है, कौन सी एनर्जी इस पर सूट करेगी।
And based on that मैं डिसाइड करती हूँ कि वेदर मुझे स्पेल्स करने हैं इस इंसान के लिए, वेदर मुझे इन्हें कुछ बना के देना है कि ये तावीज़ वो पहन सकते हैं, वेदर मुझे इनको हीलिंग सेंड करनी है, या वेदर इनको मुझे कुछ सिखाना पड़ेगा कि जैसे फोक शायर्स के बारे में मैंने बताया, पेगन चैंट्स के बारे में बताया, इस्तिया, तो मैं उन्हें चैंट्स भी सजेस्ट करती हूँ। सो, बहुत जि, जिस तरीके से जो क्लाइंट्स आते हैं, जिस नीड के हिसाब से आते हैं, उनकी एनर्जी के हिसाब से या उन इंटेंसिटी ऑफ नीड के हिसाब से मैं उन्हें डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें बताती हूँ।
और ये बिल्कुल सात्विक होता है सब कुछ।
डिपेंड करता है उनके इंटेंशन पे और उस time need of the moment क्या है। किसी इंसान को
अगर वो ओपन है इस चीज़ के लिए कि वही तामसिक कर आ, मैं चाहता हूँ काम जल्दी हो तामसिक वे में कर दो तो आप कर दोगे?
अगर मैं डिप्लोमेटिक ना बन के कहूँ तो यस।
ओके नाइस, मज़ा आ गया आपसे बात करके।
चलो भाई मज़ा आ गया आपके साथ इस पॉडकास्ट में बात करके और भाई इतनी बढ़िया डार्क डार्क बातें भी हो गई बढ़िया बढ़िया बातें भी हो गई।
मतलब ऐसा हाँ सही में यार, मतलब बहुत बहुत नई चीज़ें पता चली एकदम बिल्कुल उस पार की।
सही में कुछ अलग ही बात हुई है।
और अगर ऑडियंस आपको मज़ा आया तो भाई कमेंट कर दो कि आपको इस पॉडकास्ट का पार्ट टू चाहिए, हम मैम को फिर से इनवाइट करेंगे अगर ये इंडिया में हुए तब तक तो, तो फटाफट आप कमेंट कर दो पार्ट टू के लिए। एंड uh, अगर आपको मैम को रीच आउट करना है तो उससे जुड़ी सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मेंशन्ड है। आप इनको इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, इनका इंस्टाग्राम भी डिस्क्रिप्शन में मेंशन्ड है। और हम मिलते हैं आपसे नए पॉडकास्ट के साथ। Till then bye bye. And आप हमारी मर्च भी ले सकते हैं realhit store dot com से, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दीपक जी ने पहना हुआ है, बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन। एंड uh, हम मिलेंगे आपसे till then.
जाते जाते मैम आप कुछ कहना चाहते हैं ऑडियंस से? एनी लास्ट वर्ड्स
डीमंस को कभी गलत वे से ना रहे और हमेशा अपना इंटेंशन सही रखें। Everything will be in the favour.
वाह भाई वाह क्या बात कह रहे
करेक्ट भाई बिल्कुल।
Awesome awesome,
चलो जी okay bye
चलो जी bye bye.
bye bye, take care दोस्तों, जय श्री राम।
Bye जय श्री राम।